तो हेलो दोस्तों, यहाँ पे आप लोग डिस्प्ले पे देख सकते हो कि मेरी आईडी में यहाँ पे आपको चार टाइप के क्रेट्स देखने को मिल रहे हैं। फर्स्ट है वुडन, सेकंड है यहाँ पे सिल्वर, थर्ड है गोल्ड एंड फोर्थ है प्लेटिनम। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आपको ये सब क्रेट्स कैसे मिलेगा और किस तरीके से आप सब ये क्रेट्स खोलेंगे, मैं लाइव प्रूफ दिखाऊंगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो वुडन क्रेट जैसे कि मैंने खोला तो मेरे को मिल गया क्या, जूका का कार्ड, जो कि यहाँ पे बहुत सारे बंदे को जूका का कार्ड नहीं मिल रहा है। फिर मेरे को मिला रेजर, और ये किस में मिल रहा है, वुडन क्रेट में मिल रहा है, ठीक है। ऐसे ऐसे प्राइजेस आपको देखने को मिलने वाले हैं और सब कुछ मैं लाइव प्रूफ करके दिखाने वाला हूँ। फिर मैं आपको यहाँ पे खोलता हूँ, पता है कौन सा क्रेट, सिल्वर क्रेट। जी हाँ दोस्तों, सिल्वर क्रेट में देखते हैं हम लोग को कौन सा रिवॉर्ड्स देखने को मिलेगा। तो सिल्वर क्रेट में यहाँ पे मैंने को पाटिल का छः कार्ड मिला, रेजर का पाँच कार्ड मिला। बोले तो सिल्वर क्रेट मतलब उतना सही नहीं गया। अब हम लोग ट्राई करेंगे किस पे, यहाँ पे गोल्ड क्रेट पे। तो गोल्ड क्रेट को यहाँ पे जैसे ही मैंने ओपन किया है तो देखते हैं गाइस गोल्ड क्रेट में क्या मिलता है। फाइनली यहाँ पे गोल्ड क्रेट जैसे ही मैंने ओपन किया तो मेरे को पाटिल का दस कार्ड, फिर यहाँ पे पाटिल का कार्ड मिलने के बाद रेजर का आठ कार्ड और फिर हेक्टर। देखो गाइज, आपका चार टाइप के कार्ड्स मिले थे और चार टाइप के कार्ड्स में आपको मैंने दो लेजेंडरी कैरेक्टर निकाल के दिखा दिए हैं। फर्स्ट है जूका, सेकंड है हेक्टर एंड फाइनली यहाँ पे बचा कौन सा अपना प्लेटिनम। तो प्लेटिनम निकालने के लिए हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे कैरेक्टर चेंज करेंगे और आगे मैं आपको सब कुछ स्टेप्स बताने वाला हूँ, तो घबराना नहीं। तो फाइनली यहाँ पे हम लोग अब PLATINUM CRATES खोलेंगे। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे प्लेटिनम क्रेट खोला तो मेरे को जूका का सात कार्ड, ठीक है, वुडन में भी मिल रहा है, प्लेटिनम में भी मिल रहा है, गोल्ड में भी मिल रहा है। तो सब कुछ आपको जो कैरेक्टर चाहिए ना वो कैरेक्टर आप निकालोगे, ठीक है। बस वीडियो को एंड तक देखते रहो। तो फाइनली यहाँ पे देख सकते हो क्या क्या मस्त रिवॉर्ड्स बोले तो क्रेट से निकल रहे हैं। एंड गाइज मैं आपको एक बात ध्यान में ला दूं कि गाइज मैंने बारह हज़ार से ज़्यादा मैच खेल लिए तब जाकर के मुझे ऐसे रिवॉर्ड्स देखने को मिल रहे हैं। बट आप यहाँ पे जो भी ट्रिक्स मैं अभी बताऊंगा वो फॉलो करके यहाँ पे क्रेट्स को ओपन करते हो, क्रेट्स आपको नहीं मिल रहा है तो वो भी बताऊंगा, तो आपको इससे भी बेहतर रिवॉर्ड्स देखने को मिल सकते हैं, हंड्रेड परसेंट कन्फर्म। तो सबसे पहले गाइस आपको कुछ नहीं करना है, हमेशा की तरह यहाँ पे कैरेक्टर हमेशा मैटर करता है। मेरी आपने पिछले वीडियो में भी यहाँ पे देखा होगा कि कैरेक्टर के बारे में मैं आपको बताता हूँ। तो देखो ये चारों जो आपको क्रेट्स देखने को मिल रहे हैं ना, ये मेरे को कैसे मिले, ये मेरे को वैसे कैरेक्टर लेके खेलने से मिले जिससे मैंने आज तक नहीं खेला था। तो मैं यहाँ पे जैक कैरेक्टर को लेकर के आज तक नहीं खेला था कभी भी। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, सबसे पहले जैक कैरेक्टर को इक्यूपाई किया और जैक कैरेक्टर से इक्यूपाई करने के बाद अपने फ्रेंड्स को बुला करके फोर वर्सेस फोर खेला। फोर वर्सेस फोर में आपका यहाँ पे गेम प्ले कैसा होना चाहिए, आप यहाँ पे एमवीपी होने चाहिए। बोले तो यहाँ पे आपका एमवीपी नहीं हो पा रहे हो, जब तक एमवीपी नहीं हो पा रहे हो ना तब तक आपको मैचेस खेलते रहना है और अच्छा गेम प्ले करना है, ठीक है। तभी आपको यहाँ पे अच्छे अच्छे क्रेट्स मिलने वाले हैं, ठीक है। आप यहाँ पे गेम प्ले अच्छा करोगे, दस बीस गेम प्ले अच्छा करोगे तो आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, जी हाँ, सबसे रेयर PLATINUM CRATES मिलेगा।
और गेम प्ले अच्छा नहीं है बाय द वे और ज़्यादा आप मैचेस खेलते हो तो आपको गोल्ड क्रेट में मिल सकता है। ये डिपेंड करता है आपकी यहाँ पे गेम प्ले पे और टोटल नंबर ऑफ मैचेस पे। सब कुछ मैं आगे क्लियर करने वाला हूँ, लेकिन अभी तक वीडियो को एक लाइक नहीं करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो एक रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दो गाइज। एंड चलो नेक्स्ट मैं आपको बताता हूँ करना क्या है।
तो मेरे बताए टेक्निक से यहाँ पे आपने गेम प्ले अच्छा कर लिया, गेम प्ले अच्छा करने से आपको यहाँ पे क्रेट्स मिल गया। तो बहुत सारे बंदे एट अ टाइम खोल देते हैं क्रेट्स को, तो आपको एट अ टाइम क्रेट्स को नहीं खोलना है, ठीक है। अगर आपके यहाँ पे वुडन क्रेट आया, सिल्वर क्रेट आया है तो आप खोल सकते हो, लेकिन अगर आपका यहाँ पे गोल्ड क्रेट आया और platinum crate आया है तो गोल्ड क्रेट और platinum crate को बचा करके रखो। और कब खोलना है गाइज आपको मैं बताता हूँ। जब आपका हाईएस्ट गेम प्ले, मस्त वाला गेम प्ले हो, मतलब कि गाइज आपने यहाँ पे दस किल से ज़्यादा कर दिया हो, तो उस दस किल के बाद ही आपको यहाँ पे गोल्ड क्रेट को खोलना है या platinum crate को खोलना है, ठीक है। यही दोनों क्रेट्स पे अप्लाई होगा। दस किल यहाँ पे आप ज़्यादा करोगे दस किल से, उसके बाद आपको यहाँ पे गोल्ड क्रेट्स खोलना है। ये है खोलने का टाइमिंग, जिससे आपको रिवॉर्ड्स और भी अच्छा मिले। गाइस यहाँ पे मैंने बारह हज़ार से प्लस मैचेस खेले ना, तो मेरे गेम प्ले अच्छा है और मैंने जो एक्सपीरियंस किया ना उस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको अच्छे अच्छे रिवॉर्ड्स कैसे मिलेंगे और क्रेट्स कैसे मिलेंगे। तो I hope आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। छोटी सी वीडियो थी लेकिन काम की वीडियो थी।
एंड ऐसे ही ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो मैं अपने सेकंड चैनल पे डालता हूं, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जाके यहाँ पे जल्दी से वन के सब्सक्राइबर कंप्लीट करो। आप सभी के लिए गिव अवे रखा हुआ है और डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे discord server का लिंक है, जहाँ पे battle stars में ज्वाइन होकर के आप लोग battle stars के टूर्नामेंट वगैरह खेल सकते हो। तो डिस्क्रिप्शन जरूर चेकआउट करो, लिंक में जरूर जरूर डिस्कॉर्ड में, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो। टाटा, सी यू, मिलेंगे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।